ये से नो महीने में राजस्थान सरकार आप लोगों को नियुक्ती देगी सात्यों ये बात मुख्य मंत्री के दफ्तर से आ रही है मुख्य मंत्री भजनलाल शर्मा ने पिछले दिनों निर्देश दिये है कि जो चैन प्रक्रिया है वो तेजी से होनी चाहिए तो जानते हैं कि पूरा मामला क्या है आप जानते हैं कि राजस्थान में काफी लंबे समय से चर्चाएं चल रही है कि लाखों लोगों की भरतियां अलग-लग विभागों में होनी है और उनमें से एक बड़ी भरती सिक्षकों की भी है तो ये बात एकदम सत्य है और ये समय बड़ा नजदीक है जब आप लोगों को केलेंडर देखने को मिलेगा बताये गया है कि 14-15 नवंबर को जारी होगा 60 परिक्षाओं का केलेंडर और जो भरतियां होनी है वो 2026 तक चलेंगी आप ये देखें कि अभी 2024 है और 2024 में, कब कौन सी परिक्षा का notification, कोन सी भरती का notification जारी होगा कब कौन सी परिक्षा आप लोगों की होनी सब कुछ आप लोगों को पहले से बताया जा रहाए इससे अच्छा और क्या हो सकता है? तो परिक्षा और परिणाम की भी तारीक घोशित करने पर सरकार विचार कर रही है जो केलेंडर होगा वो 2026 तक का तैक किया जाना है उसमें इस बात पर खास ध्यान रखा जाएगा जैसे कोई परिक्षा आप लोगों की होनी है तो 6 महीने से 9 महीने में नियुक्ती प्रक्रिया भी पूरी हो जाएगे ऐसा नहीं है कि 2025 में कोई पेपर होना है और उसकी नियुक्ती 2026 के आखिर में जाके मिले नहीं तो आप लोग जो राजस्थान में टीचर बनना चाहते हैं बेटा अच्छे से अपनी तयारी में जुट जाओ अब कमी मताने देना आपके पास में महीने भर का समय है और महीने भर के बाद में आप ये पाएंगे कि आपके सामने राजस्थान के लग-लग विभागों से संभंदित 60 परिक्षाओं का केलेंडर आ रहा है सभी अपडेट आप लोगों को लगातार मिलती रहें और ऑथेंटिक सूचना आपके पास में हो तो टेलिग्राम पर जोइन करना मत भूलना अजय सिंग खर्ब आप जोइन करोगे इसी नाम से आप मुझे सर्च करें टेलिग्राम और इंस्टाग्राम पर मैं आपको मिल जाऊंगा